मुलाइम सिंग यादब का निधन 82 साल की उम्र में मैदान ता अस्पताल में ली अंतिम सांस पूर्ब सीय मुलाइम सिंग यादब के निधन से सियासी गलियारों में सोग की लहर पी एम मोदी सहित कई नेताओं ने जताया शोग बिहार में आरज्वेडी के रास्टिय सम्मेलन में सामिल नहीं होंगे जगदा नंदु सिंग बीजेपी ने बताया पुत्र मोहा ठाकरे गुट के समर्थन में हजारों हलफ नामे सिंदे ग्रुप ने बताये फरजी जालसाजी का केस दर्ज बिहार की मुख्यमंत्री को अती पिछडों से ज़्यादा एमबाई का भरोसा सुसील कुमार मोदी ने नितीस कुमार से मांगा इस्थीफा लखनू में आज स्कूल बंद अस्पताल अलट भारी बारिस की आसंका में प्रशासन सतर्क कंट्रोल रूम भी बना लोक निर्मार विभाक की समिक्षा के दौरान सीएम भूपेश दिखे सक्त कहा खराब सड़कों की नहीं मिलनी चाहिए सिकायत बारिस के बाद सीएम योगी का जल भराब को लेकर सक्त निर्देश कहा प्रशासन मुहया कराए मदद संसदिय स्वमिती ने राश्टपती को सौपी रिपोर्ट सलस्थानों में हिंडी और इस्थानिय भासाओं में पढ़ाने की सिफारिस राजेंद्रपाल गौतम ने मंत्री पत से दिया इस्थीफा देवी देवताओं को नाम मानने वाली सपत को लेकर थे विबादों में देखते रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर